प्रभातखबर.com विश्वास्वही रवतार नहीं नमस्कार प्रभातखबर में आपका स्वागत है जार्खन की सांस्कृतिक राजधानी देवगर के बाबा मंदिर को खुलवाने के लिए आज बंद का एलान किया गया है कोरोना संकट को देखती हुए सावन में बाबा मंदिर बंद रहा हाला कि सावन के बाद भी अब तक सरकार में मंदिर को खोलने का फैसला नहीं लिया है मंदिर खोलने के लिए सरकार के आदिश का इंतजार किया जा रहा है वही मंदर खुलवाने के लिए पंडा धर्म रक्षणी सभाग और देवगर के विविन वेवसाइक संगतनों ने आंदोलन तेश कर दिया है बंद से पहले रविवार को मशाल जिलूस निकाला गया वही आपको बता दे कि पड़ोसी राज्युब बिहार में धार्मिक स्थलों को खोल दिया गया है कुछ कोरोना गाइडलाइन्स का पालन करते हुए बिहार के धार्मिक स्थलों में आम भक्तों को पूजा करने के आदेश दिये गया है वही जन्मास्टमी को भी देखते हुए विभेन मंदिरों को खोला गया है इधर आपको बता दे कि सावन में मेला और बाबा वैदनात के दर्शन के लिए आने वाले भक्तों की बज़़ से जितनी कमाई होती है उससे यहां के लोगों का साल भर का अंतिजाम हो जाता है पुजारियों का पुछ तैनी काम पुजा पाठी है लेकिन इस बार दूसी लहर की मार झेलनी पड़ी सावन में भी मंदिर को बंद रखने का फैसला लिया गया पिछले साल भी कोरोना के कारण मेला नहीं लगा और इस बार भी कमोवेज वही स्थिती रही वही सावन से पहले भी पंड़ा धर्म रक्षणी सभा ने मुख्यमंत्री से मंदिर खोलने का आगरह किया था साथ ही लॉक्डाउन में बाबा मंदिर से जुड़े पंड़ा समाच के स्थिती और दुकानदारों की बधाली के बारे में भी ओगत कराया था साथ ही मुख्यमंत्री से प्रभावित लोगों के लिए विशेस राहत पैकेज का एलान करने का भी आगरह किया गया था इधर प्रशासन की तरब से बंद को देखते हुए बाबा मंदिर में सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये गया है बाबा मंदिर के गर्वागरी, मजलाखंड, मिकासद्वार, फील पाया, वियाईपी गेट, पारवती मंदिर, सहितपूरे मंदिर परिसर में मंदिर करमचारियों की ड्यूटी लगाई गई है। बाबा मंदिर के परिसर तक कोई आम भक्त ना पहुंचे, इसके लिए भी पुलिस बल की तैनाती की गई है।